सर बैग हैं जूट के।
बैग हैं और बैग्स हैं, ये सब हाथों से बनी हुई चीज़।
ये बैग है ये भी। हाँ जी।
जी ये तौलिए हैं वो चादरें कालीन हैं।
जी। अच्छा, चादरें और कालीन है जी।
जी जी।
त्यौहार का समय चल रहा है और लोग उत्साहित हैं और शॉपिंग के मूड में हैं। तो हम ये चाहते हैं कि जो भी शॉपिंग करे वो स्वदेशी शॉपिंग करे।
और स्वदेशी अपने लोगों को रोज़गार मिले, चाहे वो मिट्टी के बर्तनों से संबंधित हो, चाहे वो हाथ करदा उद्योग से संबंधित हो, हस्तकला उद्योग हो, एपन्स हो।
नमस्कार, मेरा नाम हेमंत और आप देख रहे हैं द Newswala Network. हम पहुंचे हैं नेहरू स्टेडियम में, जहां पे भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए मेला लगा है। एक और जहां भारत त्रासदी से गुजर रहा था कोविड 19 के चलते, और वहीं हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने जो नारा दिया आत्मनिर्भर भारत का, उन्होंने कहा लोकल के लिए वोकल बनिए, ना सिर्फ लोकल प्रोडक्ट यूज़ कीजिए, लोकल का प्रचार प्रसार भी कीजिए। उसी विषय में हम पहुंचे हैं नेहरू स्टेडियम और आपको दिखाएंगे कि हाथ से बनी हुई चीज़ें यहाँ पर लोगों ने किस किस तरीके से बनाई हैं और क्या उपयोगी वो रहने वाली हैं आने वाले समय में। सर बहुत बहुत स्वागत आप तीनों का। सर, विषय आत्मनिर्भर भारत के तहत ये लगा है, इसके बारे में बताइए हमें।
त्यौहार का समय चल रहा है और लोग उत्साहित हैं और शॉपिंग के मूड में हैं। तो हम ये चाहते हैं कि जो भी शॉपिंग करे वो स्वदेशी शॉपिंग करे और हमारे प्रधानमंत्री का आह्वान भी है कि आत्मनिर्भर भारत हो, जो चीज़ें भारत में बने वही चीज़ें लोग इस्तेमाल करें, उन्हीं चीज़ों का प्रचार करें। तो उसी के उद्देश्य से मेला नगर निगम द्वारा लगाया गया है और यहाँ पर जितनी दुकानें हैं सभी समूह द्वारा और आंगनबाड़ी केंद्र द्वारा लगाई गई हैं। उसमें यही एक संदेश आ रहा है कि अपने भारत को मजबूत करें, अपने भारत को आगे बढ़ाएं और भारत की बनाई हुई चीज़ों का इस्तेमाल करें।
ओके सर, बहुत बहुत शुक्रिया। सर, हमारी इकॉनमी में कितना योगदान इसका जो लोकल के लिए वोकल बनने का जो आह्वान किया था श्री प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने?
देखिए, प्रधानमंत्री जी द्वारा चलाई गई महत्वाकांक्षी योजना है कि हम ऐसे लोगों को रोज़गार दे पाएँ। जैसे इस मेले के अंदर आप देख सकते हैं लाइटिंग, चाइना की लाइटें बाज़ार के अंदर नब्बे परसेंट से ज़्यादा चलती हैं, लेकिन इस बार प्रयास हैगा, देख सकते हैं बहुत सारी शॉप्स लगी हुई हैं कि लाइटें जो हैं वो लोकल यहाँ की बनी हुई लाइटें थोड़ी कॉस्टली हो सकती हैं चाइना से हैं, लेकिन हमारी स्वदेशी हैं। और स्वदेशी अपने लोगों को रोज़गार मिले, चाहे वो मिट्टी के बर्तनों से संबंधित हो, चाहे वो हाथ करदा उद्योग से संबंधित हो, हस्तकला उद्योग हो, एपन्स हो, बहुत सारे ऐसे कार्य हैं, जैविक खेती हो, और लोगों को जागरूक करने के लिए मेला लगाया गया है। और मैं समझता हूँ पूरे भारत के अंदर लगभग ये मेला लगाया जा रहा है, हर जनपद में, हर तहसील क्षेत्र के अंदर। इसी निमित्त हमारा प्रयास है कि अधिक से अधिक ऐसे लोग जो रोज़गार छोटे स्तर पर करते हैं, अपने घरों में करते हैं, कॉटन इंडस्ट्रीज़ में करते हैं, उनको एक मंच मिले, उनको एक स्थान मिले और लोगों तक वो उनकी जो कला है वो पहुँचे, ताकि आगे भी इस व्यापार का वो विस्तार कर सके, इसलिए मेला लगाया गया।
सर, उत्तराखंड की इकॉनमी के लिए कितना यूज़फुल, क्योंकि अभी जिस तरीके से उत्तराखंड त्रासदी से गुजर रहा था, उत्तराखंड के लिए कितना यूज़फुल?
उत्तराखंड में माननीय त्रिवेंद्र की सरकार ने जो स्वरोजगार योजना की मुहिम चलाई है, ये सब उसको एक देखने का नज़रिया है। और आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे ज़्यादातर घर में बने हुई वस्तुएं हैं और जो लोग यहाँ आएंगे वे भी इससे प्रेरित होकर घर में बना के काम करेंगे।
हर हाथ को काम, हर घर में काम, उसके तहत ये दिया गया है। और आप देख रहे होंगे मेरे माटी कला बोर्ड है, माटी का भी काम यहाँ रखा है। और कुछ भी चाहे दिया हो, चाहे हाथ के थैले हों, चाहे सब्जी हो, ये सब ऐसी चीज़ दिखाई गई है जिसमें नौकरी मांगने वाला ना बनो, नौकरी देने वाले बनेंगे। ऐसा माननीय त्रिवेंद्र सरकार की योजना है। माननीय विधायक जी यहाँ पर खड़े हैं जिनकी सरकार चल रही है और जिनका यही मिशन है कि हम इस कोविड की जो इसे कैसे मात दें और चीन को कैसे मात दें, इसलिए हमें ज़रूरी है कि हर घर में अपना काम करें।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आप तीनों का हमें समय देने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरीके से सर ने बताया, उत्तराखंड की इकॉनमी को भी ये बूस्ट करेगा और इंडिविजुअल ग्रोथ भी करेगा लोगों की, क्योंकि जिस त्रासदी से भारत भारत या उत्तराखंड गुजर रहा था कोविड नाइन्टीन के चलते, उसको यहाँ से फ़ायदा होगा। अब हम लेकर चलते हैं आपको एक एक स्टॉल पर, दिखाते हैं क्या क्या हैंडीक्राफ्ट चीज़ें यहाँ पर बनाई है और वेस्ट प्रोडक्ट से क्या क्या बेस्ट बनाने की कोशिश यहाँ पर की गई है। आइए चलते हैं शिवम, उधर चलते हैं पहले। सबसे पहले सबसे पहले हम हैं सर के साथ। सर नाम क्या आपका?
तस्लीम अहमद नाम है मेरा।
अहमद साहब, क्या बनाया आपने?
हमने कंबल वगैरह बनाए हैं और ये अपने कंबल बना के बेच रहे हैं हम अपने।
अच्छा, कंबल बना के बेच रहे हैं।
जी।
ये हाथों से बने हुए हैं पूरे?
हाथों हाथों से पूरे बने हुए हैं जी।
अच्छा, इसकी कोई खासियत?
जी देखो पूरा डिज़ाइन इसकी खासियत गर्म बहुत है ये कंबल।
गरम बहुत।
जी वैसा नहीं है जैसे लोकल कंबल होते हैं उनमें ठंडक होती है इनमें गर्माहट बहुत है।
जी
अपने बने हुए हैं ये।
जी ये तौलिए हैं वो चादरें कालीन है।
जी, अच्छा, चादरें और कालीन है जी।
जी जी।
तो ये खुद हाथों से बनाया आपने?
नहीं सर हाथों से नहीं मंगाई हमारा बना मंगवाया हुआ माल है।
मंगवाया हुआ है, लेकिन इंडिया का है, पूरा भारत का है, ये खास बात।
जी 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 यहीं का ही है।
जी मैम, आपके यहाँ क्या क्या है?
सर बैग हैं जूट के।
बैग है और बैग्स हैं, ये सब हाथों से बनी हुई चीज़ें है, कोई मशीन से बनी हुई चीज़ें नहीं है, सब handmade है।
ये बैग है ये भी। हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। ना ना नो नो सर handmade है हाँ जी।